पटना में हुआ बड़ा हादसा गांदी सेतू से एक स्कॉर्पियो गाड़ी रेलिंग तोड़कर गंगा नदी में गिर गई है बताया जा रहा है कि स्कॉर्पियो पर चार लोग सवार थे घटना गांदी सेतू के पिले नंबर 38 के पास हुई है वहीं घटना के बाद से ही NDRF की टीम को रेस्क्यू में लगाया गया है गाड़ी को पानी में खोजा जा रहा है इधर गंगा नदी का वाटर लेवल बढ़ने से NDRF को तिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है रेस्क्यू में जुटी NDRF की टीम घटना के बाद से ही मौके पर NDRF और SDRF के अधिकारी पहुचे हुए है इसके साथ ही साथ ख़बर मिलते ही City SP East Rajendra Singh भीम पटना City Additional SP बलेराम प्रशाद पटना City SDO Rajesh Roshan सहीत कई पद अधिकारी पहुच गये हैं सबे अधिकारी घटना स्थल पर क्यांप किये हुए हैं घटना आलमगंज ठानच छेत के महात्मा गानी सेतु इलाके की है जहां महात्मा गानी सेतु के पायस संक्या 38 का रेलिंग तोड़कर ये गाड़ी बीच गंगा में जागिरी कटना मंगलवार की सुभा साड़े पाच बजे से छे बजे के आसपास की बताया जाती है बताया जाता है कि सफेज रंग की स्कॉर्पियो हाजिपूर से पटना के ओर आ रही थी घाड़ी की रफ्तार बहुत तेज थी इसी दोरान महात्मा गानी सेतु के पायस संख्या 38 के पास कट पॉइंट के समीफ स्कॉर्पियो लोहे का रेलिंग तोड़कर बीच गंगा में जागिरी सेतु पर तैनात पुलिस कर्मियों द्वारा कटना की जानकारी आलम गंच पुलिस को दी गई मामले में वरिय पुलिक अधिकारियों को अबगत कराय जाने के बाद NDRF और SDRF के जवान गंगा में स्कॉर्पियो की तलाश में जुड़ गये हैं कटना के लगबग दो गंटे बीचने को है ऐसे में आशंका जिताय जारी है कि स्कॉर्पियो में सवार लोगों की बचने की संभावना लगबग नामुम्किन है फिलाल SDRF के जवान गंगा में डूबे गाड़ी और स्कॉर्पियो में सवार लोगों के तलाश में जुटे हैं अगर आप इस वीडियो को पेजबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज़ को लाइक करें अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें पट्टा से ब्यहापलस की रपोर्ट